प्रणाम, सलाम, नमस्ते। आज तारीख है 2 सितंबर 2021 और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं दो इस तारीख के करंट अफेयर्स को। और इस इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, मैं आपसे एक अपील करता हूं कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने मित्रों के साथ, जिससे कि ये करंट अफेयर्स सब तक पहुंच सके। जितने भी लोग कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या जो कंपटीशन की तैयारी नहीं भी कर रहे हैं, बेहतर नागरिक बने रहना चाहते हैं, तो वो अपने आसपास घटित घटनाओं के बारे में सजग हों। ऐसा एक बेहतर नागरिक के लिए वह ज़रूरी है। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की ये क्लास। आज क्वेश्चन क्वेश्चन के साथ डिस्कस करेंगे तमाम सारे मुद्दों को। पहला पहला प्रश्न आपके सामने है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार भारत कोविड महामारी के किस चरण में प्रवेश कर रहा है इस वक्त तक? ये जो बात हो रही है सितंबर की, यानी अगस्त के बाद, तो ये आपकी एंडेमिक, एपिडेमिक, पेंडेमिक या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये चार, ये इसका पहला ऑप्शन सही है, एंडेमिक, एंडेमिक सिचुएशन की तरफ जा रहा है ये भारत हमारा अभी। आप समझ लेते हैं कि एंडेमिक, पेंडेमिक और एपि, एपिडेमिक्स क्या हैं, इन सब के बारे में जान लेते हैं। जो महामारी होती है उसके कुछ चरण होते हैं। कोई भी बीमारी जब कहीं फैलती है तो उसके कुछ चरण होते हैं, उन्हें एक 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 को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले एंडेमिक को डिस्कस करते हैं। एंडेमिक का मतलब होता है स्थानीय बीमारी, जो किसी एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में फैली हो उसे एंडेमिक कहेंगे, और जो ज़्यादा बड़ी भौगोलिक क्षेत्र में ना फैला हो, है ना, निम्न और मध्यम स्तर का जो प्रसार है, संचार है, वो इस, इस, इस परिस्थिति में आता है, उसे एंडेमिक बोलते हैं या स्थानीय बोलते हैं। एंडेमिक, एंडेमिक यानी स्थानीय, स्थानीय। तो उसके बाद दूसरा आपका चरण है, उसे बोलते हैं एपिडेमिक। एपिडेमिक क्या होती है? महामारी की वो परिस्थिति होती है जहां रोग का संक्रमण जो है एक से अधिक, एक से अधिक आबादी या एक से अधिक भौगोलिक क्षेत्रों में फैल चुका होता है, यानी कि जो आपकी एंडेमिक है उसकी अगली स्टेज होती है आपकी एपिडेमिक, और सबसे जो बड़ी स्टेज, जो खतरनाक स्टेज होती है उसे बोलते हैं पेंडेमिक। पेंडेमिक होती है जो पूरे विश्व, पूरे विश्व को कवर करने वाली बीमारी हो जाती है, उसे हम पेंडेमिक बोलते हैं। और इससे मरने वालों की संख्या भी बहुत ज़्यादा हो जाती है तुलनात्मक रूप से एंडेमिक और एपिडेमिक की अगर आप तुलना करोगे तो। तो ये तो हो गया महामारियों का चरण। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में, हाल ही में फुकुतोकू ओकानोबा ये आपका सबमरीन ज्वालामुखी है, ये इसका विस्फोट अभी हाल ही में हुआ है, यह किस देश में स्थित है? तो ऑप्शन में आपका चीन, जापान, इंडोनेशिया, थाईलैंड। तो जापान इसका सही ऑप्शन है। ये जो आपका सबमरीन ज्वालामुखी है ये जापान में स्थित है, जिसमें अभी अभी विस्फोट हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में World Heritage Institute of Training and Research Asia Pacific W H I T R A P ने किस विश्वविद्यालय के संरक्षण और उत्थान और उत्थान कार्यक्रम को वैश्विक नवाचार के एक सराहनीय मामले के रूप में मान्यता दी है? मतलब किस भारतीय विश्वविद्यालय को अभी इस इंस्टीट्यूट में W W H I T R A P ने आपको वैश्विक नवाचार और सराहनीय मामलों के रूप में मान्यता दी है? तो वो है गुजरात विश्वविद्यालय। गुजरात विश्वविद्यालय को अभी ये मान्यता मिली अभी हाल ही में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी संबंधित है। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। W W H I T R A P ये जो संगठन है ये क्या है? ये गैर लाभकारी संगठन मतलब एक एन जी ओ है, है ना, जो विरासत संरक्षण के क्षेत्र में विशिष्ट ध्यान रखता है। मतलब जो जो भी जो जो आपका कल्चरल डाइवर्सिटी है और जो विरासत से संबंधित जो पुरानी पुरातत्व की चीज़ें हैं उनके संरक्षण से संबंधित ये काम करता है। यह यूनेस्को के तत्वाधान में विकासशील देशों में में स्थापित पहला संस्थान है। ये यूनेस्को ने विकासशील देशों में जो जितने भी संस्थान इस्टेब्लिश किया उसमें ये पहला संस्थान है। यह सदस्य राज्यों और यूनेस्को के सहयोगी सदस्यों की सेवा में एक स्वायत्त संस्था है, एक ऑटोनॉमस बॉडी है, है ना। एशिया पैसिफिक क्षेत्र में विश्व विरासत कन कन्वेंशन 1972 के क्रियान्वयन को मजबूत करता है। मतलब एशिया पैसिफिक क्षेत्र के अंदर ये जो वर्ल्ड कन्वेंशन है 1972, इसकी इम्प्लीमेंटेशन को सुनिश्चित कराना इसका प्रमुख कार्य है। तो इस तरीके से इस इस संगठन के बारे में जानकारी हो गई। ये वैश्विक संगठन है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी अभी जो आज लेटेस्ट क्वेश्चन जो अभी खबर चल रही है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने हाल ही में किस पशु को देश का राष्ट्रीय पशु घोषित करने के लिए कहा है और इसके इसके क्या कहते हैं फंडामेंटल राइट्स को भी सुनिश्चित करने को कहा है। हिरन, गाय, चीता, बकरी। तो जानते हो गाय के अलावा कोई ऑप्शन हो नहीं सकता है, तो गाय गाय को ही अभी कहा है। अभी इलाहाबाद उच्च न्यायालय के ए, ए, एकल खंडपीठ के एक जज साहब हैं, उन्होंने ये फैसला उन्होंने एक एक कोई गौकशी का मामला था, उस मामले की सुनवाई करते वक्त ये इंस्ट्रक्शन भारत सरकार को दिया है कि गाय को गाय की सुरक्षा संरक्षा सुनिश्चित करते हुए और गाय को देश का राष्ट्रीय पशु घोषित किया जाए और उसके फंडामेंटल राइट्स फंडामेंटल राइट्स उसे दिए जाएं। तो इसके साथ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लद्दाख के किस जानवर को, को राज्य पशु चुना गया है? लद्दाख अभी आप जानते हो नया नया यूनियन टेरिटरी बना है जम्मू कश्मीर के साथ, है ना। तो लद्दाख ने हिम तेंदुआ, हिम बिल्ली, हिम बंदर, हिम गधा, तो हिम तेंदुआ को अपना राज्य पक्षी सॉरी राज्य पशु चुना है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी लद्दाख से जुड़ा है। लद्दाख ने किस पक्षी को राज्य पक्षी चुना है हाल ही में, है ना। तो राज्य पक्षी काली गर्दन वाला कबूतर, सफ़ेद कबूतर, हिम कबूतर, तो ये काली गर्दन वाला सारस, ये ऑप्शन सही है, काली गर्दन वाला सारस है, इसे चुना गया है आपका राज्य पक्षी ऑफ लद्दाख, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका exercise Z A P D Zapad का आयोजन किस देश में हो रहा है? इस, इसका आयोजन किस देश में हो रहा है? चीन, रूस, अमेरिका, भारत। तो रूस इसका सही आंसर है। अभी इसमें लगभग चौदह देश पार्टिसिपेट करेंगे, भारत भी उसका पार्ट पार्ट होगा और पाकिस्तान भी उसका पार्ट होगा। एक सैन्य एक्सरसाइज है जो आपकी रसिया में आयोजित की जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं जपाट के बारे में, क्या है जपाट। तो जपाट जो है 2021 में 2021 में ये तेरह दिन की एक्सरसाइज करने जा रहा है, जो जो आपके तीन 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 से चलेगी उन्नीस तारीख तक, यानी कि तीन से सॉरी तीन अक्टूबर से सोलह अक्टूबर तक चलेगी, है ना। तो मोर देन डजन मतलब चौदह देश इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। चाइना और पाकिस्तान भी इस एक्सरसाइज का हिस्सा होगा। और ये आपका किस जगह पर होने वाली है? ये होने वाली है रसिया में। तो इसी के साथ इसी के साथ आप हमारी ये क्लास आज यहीं समाप्त होती है और मिलते हैं कल फिर कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें अपने दोस्तों में, चैनल चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि मैं रोज़ इसी तरह से करंट के बुलेट पॉइंट्स और करंट के क्वेश्चंस को आपके बीच में डिस्कस करता हूं आपकी कंपटीशन के लिए और आपको बेहतर नागरिक बनाए रखने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आपने हमें सुना, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत।